हाई दिस पूनम शर्मा एंड विल्कम टू सद्भावना नियूज रसोई गया सिलेंडर की होम डिलिवरी में एक बार फिर बदलाव होने जा रहा है जानकारी के अनुसार अब सिर्फ फोन पर ओर्डर बुक करने से ही सिलेंडर की डिलिवरी नहीं होगी सरकारी ओल कंपनिया नवंबर महा से डिलिवरी का नया सिस्टम लागू करने जा रहे है तेल कंपनिया इस नए डिलिवरी सिस्टम को सबसे पहले 100 स्मार्ट सिटी में लागू करेंगी ये पाइलेट प्रोजेक्ट के तौर पर होगा दीरे दीरे देश के दूसरे हिस्सों में भी ये सिस्टम लागू किया जाएगा नया सिस्टम सिर्फ घरेलू रसोई गया सिलेंडर पर ही लागू होगा कमर्शल सिलेंडर को इससे बाहर रखा गया है सुत्रो के मताबिक ये कदम सिलेंडर से चोरी होने वाली कैस सिलेंडर चोरी रूपने और सही कस्टमर के पहचान के लिए लागू किया जा रहा है तेल कंपनिया एल पेजी सिलेंडर का नया डिलेवरी सिस्टम लागू करने वाली है इस सिस्टम में अफसर बुकिंग कराने भर से काम नहीं चुरेगा सुत्रों के माने तो तेल कंपनियों ने नए सिस्टम को डिलेवरी ऑथन्टिकेशन कोड से जोडने का प्लान बनाया है इसमें सिलेंडर की बुकिंग कराने पर आपके रिजिस्टर्ड मोबाइल नमबर पर एक कोड आएगा ये कोड सिलेंडर के डिलेवरी के वक्ते डिलेवरी बॉई को देना होगा जब तक ये कोड नहीं दिखाएंगे तब तक डिलेवरी पूरी नहीं होगी और स्टेटस पेंडिंग में ही रहेगा अगर आपका मोबाइल नमबर गैस विक्रेता एजनसी के पास रिजिस्टर्ड नहीं है या फिर नमबर बदल गया है तो डिलेवरी पे ही आप इसे अपडेट करा पाएंगे इसके लिए डिलेवरी बॉई को एक एप की सुविधा दी जाएगी डिलेवरी के वक्त आप उस एप के मदद से अपना मोबाइल नमबर डिलेवरी पॉई को अपडेट करा सकते हैं एप के जरिये रियल टाइम बेसिस पर मोबाइल नमबर अपडेट हो जाएगा इसके बाद उसी नमबर से कोड भी जनरेट करने की सुविधा होगी